दोस्तो नमस्कार आज के जिके क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तो इसका राइट आंसर होगा मलेरिया डेंगू चिकन गुनिया। दोस्तो अगला प्रस्तन है नीचे दिये गये कथन के संबंध में सही विकल्पका चुनाओ करे। कक्षा में बच्चो दुवारा दी गई गलतियां। यह है यह सिखने में बाधाव उत्पन करती है और बच्चो को समस्या का समाधान करने में साहता करती है। तो दोस्तो इसका right answer होगा option B. ये बच्चों को समस्या का समधान करने में साहता होती है. तो दोस्तो अगला प्रस्न है सिख्छाक अकलन के लिए उपकरण कंतर्गत बच्चों के सिखने में प्रगती की जनकारी एकत्रित कर उसका रिकार्ड रखते हैं. किसमें रखते है option A. जाज सुची और option B. पोर्ट फोलियो और option C. क्रम निर्धाराड पैमाना और option D. उपकरणात्मक अभिलेग तो दोस्तो इसका right answer होगा option B. पोर्ट फोलियो अगला प्रस्न है एक परिस्थितिक तंत्र के अब घटक हैं. तो option A है कार्बानिक पदार्थों को अकर्बानिक पदार्थों में बदलते हैं. और option B में है अकर्बानिक पदार्थों को जटिर रूपों में बदलते हैं. और option C है अकर्बानिक पदार्थों को कार्बानिक पदार्थों में बदलते हैं. और option D में है कार्बानिक पदार् में बदलते हैं अगला प्रस्ण है प्रित्वी अपने अक्षपर एक घुड़ान करीब खालिस्थान में पूड़ करती है तो आपसन यह है 345 दिन आपसन भी है 24 गंटे और आपसन सी है तो देव का रितु से क्या रिस्ता है आपसन ए पिता आपसन भी है मामा आपसन सी चाचा और आपसन डी दादा तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा मामा प्रस्ण है इनमें से कौन सा परियावरण अध्यान में रचनात्माक आकलन है तो आपसन यह है पाठ में दिये गया नविन सब्द वली की ब्हाफ्फ्षा करना और संड्वी qualcosa बच्चों को पार्ट में दिये गए चित्र बनाने को कहना और आप्शंडी है बच्चों से किरिया कलाब करवाना और अवलोकुनों को दर्ज़ करना Him तो दोस्तो इसका राइट आंसर होगा आप्शंड divided बच्चों से क्रिया कलाब करवाना और अवलोकनों को दर्जख करना अगला प्रस्न है इनमें से काउनसा प्राकृतिक और समाजिक अंताक्रिया का उदहारत नहीं है तो आपसन ए है पेड़ों को काटना और आपसन भी है बांध का निर्माड और आपसन C है नविन विद्यालाए और आपसन D है खुदाई तो दोस्तो इसका राइट आंसर होगा आपसन D खुदाई तो आपसन A है इसकरवी, आपसन B है बेरी-बेरी, आपसन C है रताउंदी और आपसन D है रिकेट सा तो दोस्तो इसका राइट आंसर होगा इसकरवी आपसन A तो आपसन A प्रसन में जाते हैं निर्मन लिखित में से कौन सी बीमारी रुके हुए पानी से हो सकती है आपसन A पोलियो, आपसन B रेबीज, आपसन C मलेरिया और आपसन D है छै रोग तो दोस्तो इसका राइट आंसर होगा मलेरिया अगला प्रसन है परियावड़ा ध्यान में कहानियों को एक सिछा सास्र की तरह परियोग क्या जाता है इस सब्मंध में कौन सकतन सही है तो आपसन A है बच्चों में कलपन सक्ती का विकास होता है और आपसन B है बच्चों की एकाकरता बढ़ती है और आपसन C है बच्चों के इतिहास का ज्यान होता है और आपसन D है बच्चों कक्षा में सक्रिय नहीं रहते हैं तो दोस्तों इसका रही टांसर होगा आपसन B A, B, C सहीं है अगला प्रस्न है NCF 2005 ने परियावरणा अध्यान के लिए निमने लिखित में से कौन सी अनुसरमसा नहीं की है तो आपसन A है परियावरण के प्रती बच्चों की जिग्यासा को पूफडन मिलना चाहिए और आपसन B है बच्चों के भासाई का उसल का विकास होना चाहिए और आपसन C है स्वास्त विशय परियावरणा अध्यान में सामिल होना चाहिए और आपसंडी है कक्छा में सिख्छक के द्वारा बच्चों को परिवेश की जनकारी देनी चाहिए तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा आपसंडी कक्छा में सिख्छक के द्वारा बच्चों को परिवेश की जनकारी देनी चाहिए अगला प्रस्ण है परियावर रध्यान की कक्षा का प्राराम्भ कुछ प्रस्णों से क्या जाता है निमने लिखित में से कौन से कथन प्रस्ण पुछने का सही परिप्रेच्छ नहीं है तो आपसन है बच्चे के पुर्व ज्यान का पता लगाया जा सकता है और आपसन B है बच्चों को अलोचनात्मत चिंतन करने का अउसर मिलता है और आपसन C है प्रश्ण बच्चों को जिग्यासा जगाते हैं और आपसन D है बच्चों का चिंतन प्रकरण तक सिमित क्या जा सकता है दोस्तो इसका राइट आंसर होगा आपसंडी बच्चों का चिंतन प्रकरण तक सिमित क्या जा सकता है दोस्तो अगला प्रस्ण है परियावर रद्ध्यन की कक्षा में बच्चों को खुले प्रस्ण पुछने का मुख्य उद्देश से क्या है तो आपसंडी है बच्चों में अभी सारी चिंतन का विकास करना और आपसंडी है बच्चों में अपसारी चिंतन का विकास करना और आपसंडी है बच्चों में सुनने के लिए काउसल का विकास करना तो इसका राइट आंसर होगा बच्चों में अपसारी चिंतन का विकास करना आपसन B तो दोस्तों अगला प्रस्ण है इनमें से कौन से कथन कक्षा में आयुजीत गतिविधी के संबंध में गलत है तो आपसन ये है गतिविधी समू में की जाती है और आपसन भी है गतिविधी उत्सुक्ता जगाती है और आपसन ची है गतिविधी में सिक्षक की भागिदारी निवनितम होनी चाहिए और आपसन भी है गतिविधी में चुनावती का तत्व मवजूद होना चाहिए तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा आपसन A करेगी वह हैं इन में से किस समुह की वस्तुय कक्छा में लेकर आएगी तो न है चुकंदर आलू अद्रक और आपसं बी है गाजर हल्दी अद्रक और आपसंची है सकरकंद मुली हल्दी और आपसं डी है गाजर गाजर चुकंदर मुली, तो दोस्तों इसका राइट आंचर होगा, गाजर चुकंदर मुली, तो अगला प्रशने में जाते हैं, वन के परिस्थितिक तंत्र में, कवब कोक की समु में रखा गया है, आपसन ए है उत्पादक, और आपसन भी है उबहुकता, आपसन ची है अप गटक अगला प्रस्ण है इनमे से कौन सा समुह प्रात्मिक उभोकता है अप्षन A चीलवा सांप अप्षन B गाय और खरगोश अप्षन C में है हीरण और सेर और अप्षन D है बकरी और लोमडी दोस्तों इसका राइट आंचर होगा अप्षन B गाय और खरगोश अगला प्रस्ण है इनमे से कौन सा विद्यार्थियों के उचित बेवहार में विर्द्धी करने के लिए सरवाधिक उप्यूक्ता है तो आप्षन A है ध्यान न देना आप्षन B है सकती करना और आप्षन C में है प्रुशकार और आप्षन D में है प्रसंसा करना तो दोस्तो इसका राइट आंसर होगा आपसन D प्रसंस दोस्तो अगला प्रस्ण है भारत में लड़के एवं लड़कियों के युवाह के लिए सबसे कम उम्रा माना जाता है तो आप्षन A है 18 से 21 वर्ष और आप्षन B में है 21 वर्ष 18 वर्ष और आप्षन C है 18 वर्ष 18 वर्ष और आप्षन D है 18 वर्ष और 16 वर्ष तो दोस्तों इसका राइट आंचर होगा आप्षन B 21 वर्ष और 18 वर्ष अगला प्रस्ण है परियावरे रध्यान की कक्षा में सिक्षिका ने अद्रक को तना कहा क्योंकि तो आपसन यह है इसका स्वात तिखा होता है और आपसन भी है इसमें पर्वा और पर्वसंधियां होती है और आपसंची में है इसमें भोजन का संग्रा होता है और दोस्तो आपसंडी है इसका रंग हरा नहीं है तो दोस्तो इसका राइट आंचर होगा आपसंड B इसमें पर्वा और पर्वा संधिया होती है तो दोस्तो अगला प्रस्न है प्रात्मिक इस्तर पर परियावर अध्यन में परिवार महत्तो पुड़ भूमी का निभाता है क्योंकि तो आपसन ए है परिवार में समझदार ब्यक्ति होते है और आपसन बी में है बच्चों में परिवार का जुड़ा होता है और option D में है परिवार और विद्वियलाए एक दूफ्रे से संबंधित होते है तो दोस्टो इसका राईट आंशर होगा option C यह हवास्तोविक इस्थितियों में शिखने के आउसर उपलब्द करवाता है तो दोस्तो अगला प्रस्तन है परियवरेड के पाठ्य पुस्तक के संब्ध हमें कौन से कथन सही है तो option A है पाठ्य पुस्तक में परिभासाओं को सामिल किया जाए और option B है बच्चों को खोच के अउस्वार दे और option C है तथ्यात्मक जनकारी की अधिकता हो और option D में है अलोचनात्मक किंदन को बढ़ावा देने का अभ्यास होना चाहिए तो इसका राइट आंचर होगा option A, B और D सहीं है तो दोस्तो अगला प्रस्न है प्राथमिक इस्तर पर परियावरण अध्यन के अंतरगति विज्ञान और समाजिक विज्ञान को सम्मिलित क्या गया है इसका उद्देश से क्या है तो option A है विद्द्यार्थियों के इस योग्य बनाना की वह अपने परियावरण को समगरता के साथ समझ सके और option B में है बस्ते के बोच को कम करना और option C है दुनों मिलते जुलते विशय है और option D है पढ़ाई की विशयों की संक्या कम करना तो दोस्तो इसका राइट आंसर होगा option A विद्द्यार्थि को इस योग्य बनाना की वह अपने परियावरण को समगरता के साथ समझ सके तो दोस्तो अगला प्रस्न है दहेज प्रतिसेद अधिनियम कब लागू हुआ तो option A है 1 अप्रेल 1925 और option B में है मार्च 1966 तो दोस्तो इसका राइट आंसर होगा जुलाई 1961 तो दोस्तो अगला प्रस्न है इनमें से खाद देश रिखला का सही क्राम कौन सहे option A है घास लोमडी खरगोश और option B में है घास साप मेंधाग और option C है घास खरगोश सेर और option D है घास लोमडी इराड तो दोस्तो इसका राइट आंसर होगा घास खरगोश सेर अगला प्रस्न है निमने लिखित में से कौन से कथान रचनावादी द्रिष्टिकोड के बारे में सही है तो option E है शिखना रच कर यात रखने की प्रक्रिया है और option B है सिखने में समाजिक सहभागिता महत्वपूड है और option C है सिखना उद्दिपन और अनुकरिया के द्वारा होता है और option D है ज्यान निरमाण के लिए दंड महत्वपूड है तो दोस्तो इसका राइट आंसर होगा option B सिखने में समाजिक सहभागिता महत्पूरा है अगला प्रस्ण है निमने लिखित में से कौन सा परियावरण का भावती घटक नहीं है option A है आद्रता, option B जुलाई, option C में है कवाग, option D में है नदी तो दोस्तो इसका राइट आंसर होगा option C कवाग, अगला प्रस्ण है सजीवों में सुवसन से संबंधित अंग है option A गल फडे तुवचा विरिक, option B गल फडे तुवचा फेफडे, और option C है तुवचा फेफडे छोटी आद, और option D है फेफडे विरिक के यक्रीद तो दोस्तो इसका राइट आंसर होगा option B गल फडे तुवचा फेफडे दोस्तो अगला है सीजीटेट 2019 का ओल्ड प्रस्ण पत्रा परियावरण, सेट A तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं इसका फंश्टा कोईस्चान तो पहला प्रस्ण है निम्न लिखित में से उसे चुनिये जो अपनी मादा की पहचान उसकी गंद से कई किलोमीटर दूर से ही कर सकते हैं तो आप्षन A है चीन्टी, आप्षन B में मच्छर और आप्षन C है रेसाम का कीड़ा और आप्षन D है मध्मक्की तो दोस्तो इसका राइट आंसर होगा रेसाम का कीड़ा अगला प्रशन है निवन में से कौन से तरीका बच्चों के सिखने का रचनावादी तरीका है तो आप्षन A है गती विद्यों के माद्यम से और आप्षन B है कक्छा में अध्यापन से और आप्षन C है रेखा चित्रा बना कर और आप्षन D में है बाचित्र कर तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा गती विद्धियां के माध्यम से अप्सन ए अगला प्रस्न है रेखा की माँ खाली स्थान के लिए प्रोजाना तलाप से लाए पानी में फित करी डालती है तो आप्सन ए है हलके निलंबित उपद्रवों को अउसाधित करने के लिए आप्सन भी है कठोर जल को मृद्धव जल में परिवर्तित करने के लिए और आप्सन सी है पानी में मौझूद रोगाड़ों को खत्म करने के लिए और आप्सन D है पानी को रंगीन करने के लिए तो दोस्तो इसका राइट आंसर होगा आप्सन A हलके निलंबित अब द्रभ्यों को और साधित करने के लिए तो दोस्तो अगला प्रस्थन है बिटामिन B1 की कमी से होने वाले रोग कौन सा है तो आप्सन A है इसकरवी आप्सन B है बेरी-बेरी आप्सन C है रिकेट सा आप्सन D है पिलागरा तो दोस्तो इसका राइट आंसर होगा आप्सन B बेरी-बेरी अगला प्रस्थन है परियवड अध्यान पाठ्थिकरम की अपेक छायन नीमन में से कौन सी है इसका राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी दोस्तो अगला प्रस्ण है समाजी कद्यान में ज्यान प्राप्ति का स्रोत निम्न में से क्या है तो आप्सन ए है प्रियोगों दुवारा, आप्सन भी है ज्यान अवलोगनों से और आपसंची में है जीवन साहली से और आपसंडी है प्रकृती के साथ अंताग करिया से तो इसका राइट आंसर होगा आपसंची जीवन साहली से अगला प्रस्न है सजीव निरीजीव घटकों के बेच अंताग करियाओं का उदाहररा निम्न में से काउंसर है तो आपसन A है आहार स्रिखला और आपसन B में है खाद गे जल और आपसन C है सिकार की किरिया और आपसन D है जल चक्रा तो दोस्तो इसका राइक आंसर होगा जल चक्रा तो अगला प्रस्न में जाते हैं निमने लिखित में से कांचा मच्छरों से होने फैलने वाले रगों का समुझस चैंज है परियावरण के घटाक है तो आप्षन ए है समाजिक एवं आर्थिक, आप्षन बी प्राकृतिक, आप्षन ची संस्कृतिक और आप्षन डी है उप्रोक्त सभी तो दोस्तो इसका राइट आंसर होगा उप्रोक्त सभी तो दोस्तो अगला प्रस्ण है प्रात्मिक इस्तर पर परियावरण अध्यान के इस सिख्षड में कहानियों और कविताओं का प्रभावी डह्म की उप्योग क्या जा सकता है परियावरण अध्यान में इनके उप्योग कमुख के उद्देश्य क्या होना चाहिए तो आप्ष आपसन भी है पाठो को अनन दायक बनाना और आपसन सी में है भासिक काउसलों को बढ़ावा देना और आपसन डी है कच्छा की विधिवत की पूर्ती तो दोस्तों इसका राइट आंचर होगा आपसन ए सिखने के लिए संदर भगत वातावरर प्रदान करना तो दोस्तों अगला प्रस्ने में जाते हैं कच्छा में पोफ़ार प्रकरार का परिचाए अधिक प्रभावी तरीके देने के लिए एक सिख्छक को क्या करना चाहिए तो आपसन यह विध्यार्थियों का अपने टिफिन बाक्स खोलने और उसकी समागरी को देखने के लिए क पाचन तंत्र का आरेक बनाना चाहिए और आपसन डि में है मानाव दातों का प्रतिरूप दिखाना चाहिए तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा आपसन बी पोशक तत्व से भरपूर इभिन्न बोजन के उदाहारर देने चाहिए तो अगला प्रस्न है एक तलाब में क आपसन C है तिरितियक उभोगता और आपसन D है उपरोगता सभी तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा आपसन बी दिवितियक उभोगता तो अगला प्रस्न में जाते हैं ग्यान निर्मार के संदर्भ में कौन सकतन गलत है अप्सन A है अनोभव की आविस्यकता का ना होना और अप्सन B है अउधारा बनाना और अप्सन C है अनिवेचर की विद्यों की आविस्यकता और अप्सन B है सत्यापन प्रिक्रीकाओं की आविस्यकता तो दोस्तो इसका रहेट आंसर होगा अप्सन A अनोभव की आविश्यकता का ना होना अप्सन ए तो अगला प्रशन है दोस्तो सरकार द्वारा बाल स्राम रोग थाम अधिनियम का संसोधन किया गया था अप्सन ए है सितंबर 2007 में अप्सन भी है अक्टूबर 2006 में और अप्सन C में है जनुवरी 2008 में अप्सन D में है अक्टूबर 2009 में तो दोस्तो इसका राइट आंसर होगा अप्सन B अक्टूबर 2006 में तो दोस्तो अगला प्रशन है परियवर रध्यान के सिख्षक के रूप में आप विद्यार्थियों को चिडिया घले जाने की उजना बनाते हैं वहाँ पर छात्रों को कौन सी एक्टिविटी किरिया कलाप करने के लिए अनुमती नहीं देंगे तो आप्सन A है चिडिया घर के प्राडियों के लिए डेर सारा बोजन रखने के लिए और option B है चीडिया घर के प्राडियों दुवारा करहर किये जाने वाले भोजन की जनकारी प्राप्त करने के लिए और option C है चीडिया घर में देखे जाने वाले एक प्राडियों के फोटोग्राप इकटा करने के लिए और option D है अपने साथ ड्राविंग बुक रखने के लिए ताकि चिडिया घर में दिखने वाले प्राडियों को चित्रा बना सके तो दोस्तो इसका राइट आंसर होगा option A चिडिया घर के प्राडियों के लिए धेर शारा भोजन रखने के लिए दोस्तो अगला प्रस्ण है नींद लाने के लिए लिजाने वाली नार्कोटिक और सिद्या है option A हिरवाईन, option B मारफीन और option C है अफिम और option D में है उप्रोक्त सभी तो दोस्तो इसका राइट आंसर होगा उप्रोक्त सभी तो दोस्तो अगला प्रस्ण है बच्चों के सिखनी के प्रक्रिया में सिख्छक की भूमी का निम नमल से क्या होती है तो option A है सक्रिय भागिदारी और option B में है सहायक और option C में है प्रेराख और option D है मारगदर्शक तो दोस्तो इसका राइट आंचर होगा सक्रिय भागिदारी आप्षन A अगला प्रस्ण है परिस्थितिक तंत्र किसकी सबसे छोटी इकाई है आप्षन A है आइनोई स्फियर, आप्षन B है लिथोई स्फियर और आपसन C है Bio Sphere और आपसन D है Mijosphere तो दोस्तों इसका राइट आंचर होगा आपसन C Bio Sphere तो अगला प्रस्ण है निम्न में से कौन सा कौन साल सर्वथा भिन्न है आपसन A साइकिल चलाना, आपसन B तैरना, आपसन C भासा चिखना और आपसन D बच्चों का चलना सिखना तो दोस्तों इसका राइट आंचर होगा आपसन C भासा सिखना अगला प्रस्ण है निम्न में से कौन सी विधी से छात्रों को जनकारी पेस करने के लिए प्रुस्ताहित किया जा सकता है तो आपसन A में है चित्र बनाकर, आपसन B में है तलिकाय बनाकर और आपसन C है प्रक्रियाओं के प्रवाह रेखा चित्र बनाकर और आपसन D में है उप्रोक्त सभी तो दोस्तों इसका राइट आंचर होगा ये सभी नियम से अगला प्रस्ण में जाते हैं निम्न में से कौन सा रचनावादी धंग से सिखने के प्रक्रियाओं का भाग नहीं है आपसन A है कारे करने में जादा जानकार, ब्यक्ति के मदद नहीं मिलती आपसन B है कारे करने में खुद की मदद करना और option C है कारे सहज हो जाता है और option D में है प्रक्रिया का उप्योग बार-बार किया जाता है तो दोस्तो इसका right answer होगा option A कारे करने में जाता जनकारी बेक्ती के मदद नहीं मिलती बेक्ती से मदद नहीं मिलती तो दोस्तो अगला प्रस्न है सर्वेच्षड या इफ्लेफड से बच्चे की परियावरर के बारे में समझ को जाना जाता है यह जानने वाली समझ निम्न में से कौन सी है तो option A है ध्यान से देखना option B है महसूस करना option C है याद रख पाना और option D में है उप्रोक्त सभी तो दोस्तो इसका राइट आंसर होगा option D उप्रोक्त सभी तो अगला प्रस्न में जाते हैं परियावररर के प्रती बढ़ते सरोकार का कारण निम्न में से कौन सहई क्या है तो option C में है मनुवी गतिविद्यों के खत्रे की हद तक नुक्सान और option D में है उप्रोक्त सभी तो दोस्तो इसका राइट आंसर होगा option C मानुवी गतिविद्यों से खत्रे की हद तक नुक्सान तो दोस्तो अगला प्रस्न है एक परियावर रध्यान की कक्षा के लिए सरवाधिक उप्यूक्त सिक्षा सास्त्री पद्धिती होनी चाहिए तो आपसन ए है केवल प्रियोगों परधारित, आपसन भी में है केवल बेख्ष्यानों परधारित, और आपसन C में है परिच्छा उन्मुखी, और आपसन D है भागी दारिता परक एवं चर्चा अधारित, तो दोस्तो इसका राइट आंसर होगा आपसन D, भागी दारिता प प्रक एवम चर्चा अधारीत तो अगला प्रस्न है नक्से के पढ़ने में निम नमे से काउन सफरन असात क्या है झालज रोछशन सबस्क्राइब आपसन छी है ओल्से का अजरिये का असार होता है प्रस्न भी है यंग्षे में संकेत होते है अगला प्रस्न है आवासी पुनर्वास केंद्रो दुवारा निमने लिखित में से कौन से उपचार दिये जाते हैं तो आपसन ए है सामुहिक कारिया आपसन भी में है मनोवज्यानिक हस्तचेप और आपसन सी है समाजिक कुफलता का प्रसिक्छाड और आपसन डी है उपरोक्ता सभी तो इसका राइट आंसर होगा उपरोक्ता सभी दोस्तो अगला प्रस्न है एक खाद्य फरिखला में मनुस्या होता है आपसन ए उत्पादप आपसन भी है प्रात्मिक उभोक्ता और सी में है दिवितियक उभोक्ता और आपसन डी है प्रात्मिक एवम दिवितियक उभोक्ता दोस्तो इसका राइट आंसर होगा आपसन डी तो अगला प्रस्न है समाजी के ध्यानिम्न में से किस बात का विज्ञान से अलग है तो आपसन ए है कार या कारार के मद्य संबंध खोजना आपसन भी है तुलना करना आपसन ची है तारकी कता और आपसन डी में है निरंतरता एवं बदलाव की प्रक्रिया को समझ पाना तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा आपसन डी निरंतरता एवं बदलाव की प्रक्रिया को समझ पाना तो अगला प्रस्न है किसी का खाने में कारे करने के लिए खालिस थान से कम उम्रा के बच्चों को नियुक्त नहीं किया जा सकता आपसन A चाउदा, आपसन B में है बिश, आपसन C है पंदरा और आपसन D में है अठारा तो दोस्तों इसका राइत आंचर होगा आपसन A चाउदा